गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope all are very good. Today is twenty second of September और डे है वेंसडे। तो आज हम करेंगे जीके का question number 99 and question number 100। तो दोनों ही क्वेश्चन जो हिमाचल प्रदेश की हिस्ट्री से रिलेटेड है, हिमाचल प्रदेश में मंडी की हिस्ट्री से रिलेटेड है। तो फर्स्ट क्वेश्चन में आज हम बात करेंगे which Raja of Mandi constructed Darbar hall, जो वो किसने बनाया, मंडी के किस राजा ने बनाया 1906 में। तो मंडी के सभी राजाओं की बात करेंगे, ठीक है, जितने भी राजा रहे, अजबर सेन की बात करेंगे, ठीक है। मंडी और सुकेत, मंडी और सुकेत से ही जो वो एक मंडी हमारा राज्य बना था, ठीक है। मंडी और सुकेत दो रियासतें थी, तो इन दोनों को मिलाकर जो वो हमारा एक मंडी डिस्ट्रिक्ट बना था। तो मंडी और सुकेत की क्या हिस्ट्री रही है, कौन कौन से राजा रहे, कौन कौन सी लड़ाइयाँ हुई बीच में, तो उनको जो वो थोड़ा थोड़ा जानने की हम लोग कोशिश करेंगे, ठीक है। कौन कौन से मंदिर किस किस ने बनाए, वो सब कुछ हम लोग जो डिस्कस करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम बात करेंगे आ, मंडी कमल, मंडी में जो कमला फोर्ट है, कमला किला है, ठीक है, वो जो वो मंडी के किस राजा ने बनाया था, इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे थोड़ा सा। देखिए, हम जो वो दो ही क्वेश्चन करते हैं, लेकिन कई सारे जो वो इसमें टॉपिक क्लियर हम लोग करते हैं, कई सारे टॉपिक जो वो डिस्कस करते हैं। तो इसलिए जब वो आप, अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी तो पिछली वीडियो को देखेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि बहुत कुछ जो वो हमने जाना, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन है विच राजा, मतलब कि मंडी के किस राजा ने जो वो दरबार हॉल बनाया था 1906 में। तो इसका क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा भवानी सिंह। तो चलिए एक प्रकार मंडी के, मतलब कि मंडी में के जो राजा हुआ करते थे, ठीक है, वो जो वो अपने आप को किसके वंशज मानते थे, तो उसके बारे में भी थोड़ा सा डिस्कस करते हैं, फिर जब वो एक कंटिन्यूटी में जब वो आगे बढ़ेंगे। तो देखिए सेवन सिक्सटी फाइव, ठीक है, सेवन सिक्सटी फाइव ईस्वी में जो वो सुकेत का गठन हुआ, उससे पहले की ज़्यादा जानकारी हमें नहीं मिलती है, ठीक है। लेकिन मंडी और सुकेत के जो भी राजा हैं वो जो वो अपने आप को महाभारत के पांडवों से जो वो अपने वंश की कड़ी को जो वो जोड़ते हैं। माना जाता है कि जैसे उनके जो पूर्वज थे, ठीक है, उनके पूर्वज थे वो जो वो इंद्रप्रस्थ दिल्ली में जो वो सतारह सौ वर्षों तक जो वो उन्होंने शासन किया था, सतारह सौ वर्षों तक जो वो इंद्रप्रस्थ दिल्ली में जो उन्होंने शासन किया था। किसने? मंडी और सुकेत के जो राजा होते थे उनके वंशज, ठीक है, उनके पूर्वज, ठीक है, उन्होंने जो वो ऐसा मानते हैं, ठीक है। तो एक राजा हुआ करते थे, ठीक है, माना जाता है कि एक राजा हुआ करते थे खेमराज, ठीक है, खेमराज एक राजा हुआ करते थे। उसके एक वजीर थे बिसरप, उसके वजीर थे बिसरप, और बिसरप ने जो वो खेमराज को जो वो मतलब कि देश से निकाल दिया था, ठीक है, और खुद जो वो राजगद्दी पर बैठ गया था। फिर जो वो जो खेमराज था वो जो वो बंगाल में जा चला गया, बंगाल में बसा। फिर उस जो खेमराज था वो जो बंगाल में बसा, उसने जो वो अपने थर्टीन, ठीक है, तेरह उत्तराधिकारियों ने, उसके थर्टीन उत्तराधिकारियों ने जो वो थ्री फिफ्टी साल तक जो वो शासन किया, कहाँ पे? बंगाल पर शासन किया। फिर वहाँ से भी निकलना पड़ा, पलायन करना पड़ा उसको। फिर जब वो पंजाब के रोपड़ में आ गया, ठीक है, वहाँ से देखिए यहाँ पे अब उसकी बात नहीं हो रही है, अब हम आगे चले गए। खेमराज के वंशज हुए थर्टीन, ठीक है, उन्होंने वहाँ पे बंगाल में बसे। अब जब वो जो लास्ट होगा उसकी बात हो रही है, ठीक है, ऐसे आप समझिए, उसका लास्ट है, लास्ट वंशज, तो वहाँ से भी पलायन करना पड़ा उसको, तो थ्री फिफ्टी साल तक, बहुत होते हैं थ्री फिफ्टी साल, तो वहाँ से भी निकले और पंजाब के रोपड़ में आ गए, ठीक है। तो यहाँ जो वो रूप सेन थे लास्ट, ठीक है, रूप सेन की भी वहाँ पे पंजाब में जो हत्या हो गई। तो रूप सेन के बेटे थे, अब सेन देखिए, सेन लग रहा है ना लास्ट में, तो सेन सेन वंश जो आगे बढ़ेगा। देखिए सेन वंश थे और उनकी भी पंजाब में जो मृत्यु कर दी गई, मृत्यु हो गई उनकी, ठीक है। तो उनके बेटे थे वीर सेन, उनके बेटे थे वीर सेन। तो वीर सेन को भी जो वो पहाड़ियों की तरफ भागना पड़ा, ठीक है, पहाड़ियों की तरफ भागना पड़ा। तो ऐसा माना जाता है कि सुकेत राज्य की, सुकेत रियासत की स्थापना भी किसने की थी? वीर सेन ने ही की थी। वो किसके जो वो वंशज थे या किसके जो उसके फादर का क्या नाम था? रूप सेन था, ठीक है। तो आ, किसने की थी? वीर सेन ने जो इसकी स्थापना की थी, किसकी? सुकेत राज्य की। तो सुकेत से जो वो मंडी का विभाजन हुआ, आपको पता है सुकेत से मंडी, आजकल तो मंडी बना है मंडी और सुकेत से ही, ठीक है, लेकिन सुकेत हुआ करता था पहले। तो सुकेत से मंडी का विभाजन हुआ ट्वेल्व हंड्रेड ईस्वी में हुआ, ठीक है। उस समय जो वो जो भी प्रमुख हुआ करते थे वो हुआ करते थे साहू सेन और बाहू सेन, ठीक है। साहू सेन साहू सेन का जो अपने छोटे भाई बाहू सेन से युद्ध हुआ, मतलब कि युद्ध तो ज्यादा नहीं, मतलब झगड़ा हो गया उनके बीच में, और सुकेत छोड़कर वो चला गया, ठीक है। कौन सुकेत छोड़कर चला गया? बाहू सेन जो वो सुकेत छोड़कर चला गया, बाहू सेन जो वो सुकेत छोड़कर चला गया और कुल्लू के मंगल में वो बसा, ठीक है। और उसके वंशजों ने जो वो ग्यारह पीढ़ियों तक जो वो वहां पे राज किया। फिर एक राजा वो कहते थे करंचन सेन, ठीक है। करंचन सेन कुल्लू के राजा से लड़ते हुए मारा गया, तो करंचन सेन भी कुल्लू के राजा से लड़ते हुए मारा गया और उसकी रानी थी गर्भवती, ठीक है, उसकी रानी थी गर्भवती। तो वो जो वो अपने पिता के पास चली गई और और कहा जाता है कि उसकी रानी जो गर्भवती थी उसने जो भी बच्चा पैदा किया वो जो वो बान के पेड़ के नीचे हुआ, ठीक है, बान के पेड़ के नीचे हुआ, तो उसका नाम रख दिया बान सेन, ठीक है, उसका नाम रख दिया बान सेन। और सोलहवीं सदी में जो वो मंडी राज्य के रूप में उभरा, ठीक है, सोलहवीं सदी में जो मंडी के राज्य के रूप में उभरा और बाण सेन के ही वंशज, ठीक है, बाण सेन की बात होगी और बाण सेन के वंशज आगे, उसके वंशज अजबर सेन, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, अजबर सेन, ठीक है। अजबर सेन ने ही जो वो किसकी स्थापना की, ठीक है, याद रखिए, अजबर सेन ने ही जो वो मंडी शहर की स्थापना की थी। तो ये जो अजबर सेन थे, ठीक है, ये जो वो बाहू सेन से जो वो नाइनटीन पीढ़ी की संतान थे, उन्नीसवीं पीढ़ी की जो वो ये संतान से बाहू सेन की, ठीक है, बाहू सेन की जो वो उन्नीसवीं पीढ़ी की संतान थे। तो 1527 में जो वो इसने मंडी शहर की स्थापना की, किसकी बात हो रही है? अजबर सेन की बात हो रही है। तो इसने जो भूतनाथ मंदिर भी बनाया, उसकी रानी ने जो वो त्रिलोकीनाथ भी बनाया, निर्माण करवाया उसका। तो उसके वंशज थे। अब अजबर सेन के वंशज आगे देखिए, अजबर सेन के वंशज आगे सीधा सेन, ठीक है, सीधा सेन। अब जो ये जो सीधा सेन थे, ठीक है, जो सीधा सेन थे, आ, वो जो वो आ, एक गुरु सेन हुआ करते थे, गुरु, ठीक है, गुरु नहीं गुरु सेन, ठीक है। तो इसके इसके बाद जो वो राजा बने थे सीधा सेन। और कहा जाता है कि इस टाइम जो वो मंडी एक बहुत ही शक्तिशाली राज्य था, बहुत शक्तिशाली था, मतलब कि इससे पहले जो वो ऐसा कभी शक्तिशाली नहीं था मंडी, ठीक है। तो उसके शासनकाल में जो वो गुरु गोविंद सिंह भी सेवेंटी यथ, ठीक है, सतारहवीं शताब्दी में जो वो मंडी भी आए थे। किसके शासनकाल की बात हो रही है? सीधा सेन के शासनकाल की बात हो रही है, ठीक है। तो इसके शासनकाल में ही जो वो आ, कौन आए थे? सिखों के दसवें गुरु गोविंद सिंह ठाकुर, ठीक है, सॉरी गोविंद सिंह, ठीक है। तो गोविंद सिंह, तो इसके बाद जो वो मंडी और सुकेत के जो भी प्रमुख है, आपको पता होगा इक्कीस फरवरी फिर अंग्रेज़ आ गए वहाँ पे 1846 में जो मंडी और सुकेत के जो भी प्रमुख थे ब्रिटिशों के साथ मिले, ठीक है, उनके बीच में संधियाँ होगी, उनके बीच में संधियाँ होगी तो ब्यास और जो सतलुज, ब्यास और सतलुज के बीच वाला जो भी पार्ट था वो जो वो अंग्रेज़ों को सौंप दिया गया, तो उसमें जो वो मंडी और सुकेत भी आ गए, ठीक है, उसमें मंडी और सुकेत भी आ गए। तो एक नवंबर इस डेट को आप याद रखते हैं, एक नवंबर 1921 को जो वो दोनों राज्यों का नियंत्रण जो वो पंजाब से जो वो भारत सरकार को दे दिया गया। और 15 अगस्त 1947 को जो हमारा भारत आज़ाद हुआ, फिर जो वो हिमाचल का गठन कब हुआ था, 15 अप्रैल हिमाचल डे भी मनाया जाता है। 15 अप्रैल 1948 को हिमाचल का जब गठन हुआ तो मंडी और सुकेत, मंडी प्लस सुकेत को जो वो मंडी डिस्ट्रिक्ट के रूप में जो उभरा। तो जो उस टाइम जो मतलब भौगोलिक स्थिति थी, भौगोलिक सीमा थी, उसमें जो आज तक कोई परिवर्तन भी नहीं किया गया, ठीक है। तो ये थी कुछ मंडी की हिस्ट्री। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा भवानी सेन, तो ये भी सेन वंश से ही थे, ठीक है। तो इन्होंने बनाया था दरबार हॉल, दरबार हॉल। नेक्स्ट बात करेंगे क्वेश्चन नंबर हंड्रेड की। इसमें लिखा है कि which ruler of Mandi constructed Kamla fort in sixteen twenty five. तो ये बनाया था सूरज सेन ने, ठीक है। किसने बनाया था? सूरज सेन ने जो इसकी स्थापना की थी, ठीक है। तो शायद ये लगभग सेवेंटियथ, क्योंकि सिक्स सिक्सटीन ट्वेंटी फाइव आ रहा है तो सेवन सत्रहवीं शताब्दी में का जो वो ये किला है, ठीक है। किसने बनाया? कमला गांव में जो वो बनाया तो कमला किला इसका नाम पड़ गया, ठीक है। तो इसकी स्थापना सूरज सेन ने की सिक्सटीन ट्वेंटी फाइव ईस्वी में। देखिए ये जो वो बहुत ही मतलब उस टाइम जो वो बहुत ही शक्तिशाली राजा हुआ करते थे, ठीक है। बहुत बड़ा किला बनाया उन्होंने, बहुत लोकप्रिय था। तो इस लोकप्रिय किले की जानकारी जो वो महाराजा महाराजा रणजीत सिंह को मिली, ठीक है। उसने जब वो आक्रमण किया वहाँ पे, उसने आक्रमण किया तो वो सारा नष्ट हो गया। नष्ट होने के कारण जो वो कुछ राजा थे उन्होंने फिर से जो वो उसको अपने कब्जे में ले लिया और फिर से उसका निर्माण करवाया, ठीक है। ये जो मंडी से लगभग 80 किलोमीटर के आसपास है, ठीक है। धर्मपुर आपने सुना होगा, मंडी में ही पड़ता है धर्मपुर, तो धर्मपुर से जो वो थोड़ा सा आगे है, ठीक है, ऊपर वाली साइड है। तो ये बनाया था सूरज सेन ने, ठीक है। तो Suraj Sen is the right option. तो आज हमारे जो वो हंड्रेड क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। तो बताइए आपको ये सीरीज कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें, जो भी करना है। Okay, thank you and have a nice day.